नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आरपीएससी स्टडी एग्जाम्स पर। तो दोस्तों आज अपने शुरू करने जा रहे हैं भारत का भूगोल। तो भारत के भूगोल में सर्वप्रथम अपने को ये पता होना चाहिए जो भारत है उसकी स्थिति कैसी है। तो देखो सबसे पहले अपने को क्या पता होना चाहिए गोलार्ध के बारे में। तो भारत की स्थिति देखो कैसी है, ये देखो ये कौन सी रेखा है, ये जीरो डिग्री या भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। तो भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध में है, उत्तरी गोलार्ध में। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कौन से गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में। अगर देशांतर पूछ लिया जाए तो कौन से, पूर्वी गोला, पूर्वी है जो पूर्वी दिशांतर में, ठीक है। अपने को क्या पता होना चाहिए, उत्तरी गोलार्ध में और पूर्वी दिशांतर में। अगर पूछ लिया जाए कि एशिया में स्थिति कैसी है तो एशिया में स्थिति कैसी है, दक्षिण में। अपने को तीन चीज़ें स्पष्ट हो गई अब कि कौन से गोलार्ध में स्थित है, ठीक है, और कौन से देशांतर में स्थित है, और एशिया में भारत की स्थिति कैसी है। तो शुरू करते हैं आगे। देखो जो भारत है प्राचीन काल में माना जाता है कि यह एक जम्बू द्वीप नाम से था, उस पर बसा हुआ है, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन आया था कि जो भारत है वो किस द्वीप पर बसा हुआ है, तो वो जम्बू द्वीप पर बसा हुआ है प्राचीन भौगोलिक मान्यताओं के अनुसार। उसके बाद में देखो राज्य की जो परिभाषा है, एक देखो एक होता है राष्ट्र, एक होता है राष्ट्र और एक होता है राज्य। देखो अपने क्या कई बार सुनते हैं राष्ट्र प्रेम, राष्ट्र प्रेम, तो राष्ट्र का मतलब आप ऐसे लगा लो कि राष्ट्र का मतलब वो होता है जो कि भावनात्मक, ठीक है। तो राज्य के प्रति भावनात्मक लगाव है उसको क्या बोलते हैं, राष्ट्र बोलते हैं। और राज्य क्या है, राज्य की संविधान परिभाषा है जो संविधान के अनुच्छेद 12 और 36 में दी गई है। अब अपने को पता होना चाहिए राष्ट्र का मतलब क्या होता है और राज्य का मतलब क्या होता है। तो राष्ट्र का अपने संविधान में कहीं उल्लेख नहीं है, परंतु राज्य का उल्लेख है 12 और 36 में। राष्ट्र का संबंध भावनात्मक लगाव से है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट देखो, तो नेक्स्ट है ये देखो मैंने अभी आपको बताया राष्ट्र भावनात्मक लगाव, ये तो मैंने आपको भी बता ही दिया। उसके बाद देखो भारत को, भारत सर्वप्रथम किसने बोला था, तो आर्य थे जो कि मध्य एशिया से आए थे, ठीक है। जो सबसे पहले मध्य एशिया से आए थे, पहले विदेशी थे जो कि मध्य एशिया से आए थे। किसने बताया था, ये मैक्स मूलर ने। ये कई बार क्वेश्चन उठा लेते हैं कि भारत जो मध्य एशिया से आए हुए आर्य थे वो किसने बताया था, तो वो मैक्स मूलर के अनुसार भारत में जो आर्य थे वो मध्य एशिया से आए थे और इन्होंने भारत को सर्वप्रथम भारत नाम दिया आर्यों ने। उसके बाद नेक्स्ट देखो सर्वप्रथम हिंदुस्तान किन्होंने बोला, तो हिंदुस्तान जो ईरानी आए थे, ठीक है, ईरानी, ईरान के लोग थे जो, उन्होंने क्या बोला है, भारत को हिंदुस्तान नाम दिया। उसके बाद जो इंडिका, इंडिका नाम आता है तो किसने दिया, यूनानियों ने, ठीक है। तो यूनानियों ने क्या नाम दिया, इंडिया। तो अपने को क्या चीज़ें याद रखनी है कि भारत को भारत किसने कहा, हिंदुस्तान किसने कहा और इंडिया किसने कहा। तो अपने को ये जरूर याद होना चाहिए कि मैक्स मूलर के अनुसार जो आर्य थे वो मध्य एशिया से आए थे। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है कई एग्जामों में। उसके बाद नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है जो स्थिति। अब देखो एक होता है देशांतर, एक होता है अक्षांश, ठीक है। जो ये देखो ये वाली लाइन है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अक्षांश रेखा। और जो ये वाली रेखा होती है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं देशांतर रेखा, ठीक है, जो दिशांतर रेखा होती है ये वाली, इसका, इसको, इसका उपयोग क्यों किया जाता है? इसका उपयोग समय की गणना के लिए किया जाता है, अपने को ये पता होना चाहिए। उसके बाद ये जो अक्षांश रेखा होती है, अक्षांश रेखा का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो कटिबंधों की स्थिति, जलवायु के संदर्भ के स्थिति ज्ञात करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो अपने को पता होना चाहिए अक्षांश व दिशांतर रेखाओं का प्रयोग क्यों किया जाता है। उसके बाद में देखो जो भारत की स्थिति है, अब भारत का अपने अक्षांश व दिशांतर देखना है तो जो भारत की स्थिति है, भारत की स्थिति देखो कैसी है, आठ डिग्री, आठ डिग्री चार से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश, मतलब आठ डिग्री चार से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश। तो अपने कौन से, मैंने अभी अभी आपको बताया था कि अपने उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं तो उत्तरी अक्षांश, ठीक है, इसके लिए उत्तरी अक्षांश ही प्रयोग होगा, ये आप याद रखना। आठ डिग्री चार उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश, ठीक है। उसके बाद में अपने को पता होना चाहिए कि जो ये तो देखो ये जो मुख्य भूमि है तो इसका विस्तार आठ डिग्री फोर्टी थ्री अक्षांश से है, जो मैंने आपको बता दिया मोटा मोटा आठ डिग्री चार से। अगर पूछ ले द्वीप सहित, ठीक है, जो मतलब कि भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है, ये तो मुख्य भूमि का हो गया, मतलब कि ये एक लैंड, मतलब कि ये एक स्थल भूमि है। अगर जल में पूछ ले तो अंडमान निकोबार तो आ रहा है ना, वो भी अपना इसमें ही काउंट होगा, तो ठीक है। अगर पूछ ले कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु पूछ ले तो वो है छः डिग्री पैंतालीस उत्तरी अक्षांश, ठीक है, अपने को ये पता होना चाहिए पहले तो। उसके बाद में इसका नाम क्या है, इसका नाम है इंदिरा पॉइंट, इसको बोल देते हैं पिगमेलियन पॉइंट, इसको बोल देते हैं पर्सियन पॉइंट, पार्सियन पॉइंट या पर्सियन पॉइंट, या इसको बोल देते हैं ला हिचांग बिंदु। उसके बाद में देखो जो मुख्य भूमि का बिंदु है इसको बोलते हैं कैप कोमोरिन, जो कि कन्याकुमारी में है, ठीक है। तो अपने को पता होना चाहिए कि जो भारत का दक्षिणतम बिंदु अगर पूछ ले कि दक्षिणतम बिंदु पूछ ले, तो अगर आपको उसमें ऑप्शन दिया हो कैप कोमोरिन, ठीक है, और पूछ ले इंदिरा पॉइंट, तो आपको उसमें ऑप्शन में क्या दोगे, इंदिरा पॉइंट। अगर पूछ ले कि स्थल का जो दक्षिणतम बिंदु कौन सा है तो वो अपने को पता होना चाहिए कैप कोमोरिन, ठीक है, ये अपने को क्लियर होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट देखो, उसके बाद नेक्स्ट देख मैंने अभी आपको बताया था कि उत्तरी अक्षांश, अभी मैंने आपको आपको अक्षांश की स्थिति बता दी, मतलब कि ये अक्षांश की स्थिति बता दी। अब मैं आपको दिशांतर की स्थिति बता रहा हूँ। तो दिशांतर देखो, भारत है जो अड़सठ डिग्री सात पूर्वी दिशांतर, मैंने अभी आपको बताया था कि पूर्वी दिशांतर में स्थित है, तो पूर्वी दिशांतर ही यहाँ पर आएगा। ये आप गलती मत कर देना, कई बार यहाँ पर पजल करने के लिए वो क्या देते थे, पश्चिम दिशांतर दे देता है, तो अपने कौन से पूर्वी दिशांतर में रहते हैं, तो यहाँ पर पूर्वी दिशांतर ही आएगा, ठीक है। अब उसके बाद में नेक्स्ट देखो कि जो भारत का दक्षिण दिशांतर विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, अड़सठ डिग्री सात पूर्वी दिशांतर से सतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी दिशांतर तक। देखो आगे शायद होगा ये, हाँ ये देखो अभी मैंने आपको क्या बताया था, ये देखो जो अक्षांश स्थिति पूछ ले आठ डिग्री चार, आठ डिग्री चार उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश तक, ठीक है। अगर पूछ ले कि वो कि सबसे दक्षिणतम बिंदु पूछ ले तो छः डिग्री पैंतालीस उत्तरी अक्षांश, जो कि अंडमान और निकोबार द्वीप वहाँ पर स्थित है। अगर पूछ ले कि स्थल, स्थल का पूछ ले, ठीक है, तो कैप कोमोरिन, जिसको बोल देते हैं कैप कोमोरिन, ठीक है, मैंने अभी आपको यहाँ पर बताया था। देखो जो मतलब कि अगर पूछ ले कि भारत का जो मुख्य भूमि है, जो कि स्थल एरिया है, वो कैप कोमोरिन है, उसका दक्षिणतम बिंदु, ठीक है। अगर वो पूछ ले कि जल में स्थित है तो वो कौन सा है, इंदिरा पॉइंट। दक्षिणतम बिंदु पूछ ले तो वो इंदिरा पॉइंट। अगर वो पूछ ले कि स्थल में दक्षिणतम बिंदु भारत का तो कौन सा है, वो कैप कोमोरिन, जो कि कन्याकुमारी में है। ये आपको क्लियर हो गया होगा मैं सोचता हूँ। उसके बाद में देखो ये थोड़ा सा इसमें डिटेल से बताया हुआ है। देखो जो कि भारत का ये तो जे एंड के में आ गया, ठीक है, जम्मू और कश्मीर में आ जाएगा ये। उसके बाद में देखो जो पूर्वी बिंदु है वो कहाँ पर है, वालांगू में है, वालांगू को किबिथू, ठीक है, वालांगू के किबिथू में पूर्वी, ठीक है, जो पूर्वी बिंदु है भारत का वो कहाँ पर स्थित है, वालांगू अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और जो पश्चिम बिंदु है वो कहाँ पर स्थित है, वो गुजरात में गोहर माता में स्थित है। ऊपर वाला बिंदु है वो कहाँ पर स्थित है, वो कहाँ पर स्थित है, ये देखो मैंने अभी आपको बताया है, वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगर पूछ ले कि दक्षिणतम बिंदु वो कहाँ पर है तो वो कैप कोमोरिन में तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। ये आपको मैं सोचता हूँ क्लियर हो गया होगा। कन्याकुमारी है जो वो कैप कोमो, जो कन्याकुमारी है वो तमिलनाडु में है, ठीक है। कई किताबों में उसको केरल में भी बता रखा है, पर आपको पता होना चाहिए कि कन्याकुमारी है वो तमिलनाडु में है, ठीक है। अब आपको ये चार चीज़ें पता होगी होगी। उसके बाद नेक्स्ट देखो, जो भारत का मानक समय है वो किससे निर्धारित होता है, वो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर, पूर्वी दिशांतर याद रखना, पूर्वी दिशांतर से ही इसका निर्धारण होता है, ठीक है। जो कि जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे है, मतलब कि जो कि जो जीरो डिग्री, ठीक है, जो जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा है उससे कितना आगे है, साढ़े पाँच घंटे आगे है। तो अपने को यह पता होना चाहिए कि जो समय का निर्धारण भारत में हो रहा है वो किससे हो रहा है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर से हो रहा है। अगर वो पूछ ले कि विश्व में समय का निर्धारण किससे होता है तो वो ग्रीनविच रेखा से होता है, जो कि लंदन में है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट देखो, जो कि ग्रीनविच रेखा है वो तो लंदन से गुजरती है, वो जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर है वो यूपी के मिर्जापुर के नैनी गांव से निकलती है। अपने को ये भी पता होना चाहिए कि जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर है जो कि भारत का समय निर्धारित कर रही है वो कोई यूपी से निकल रही है नैनीपुर से, ठीक है, ये यूपी के मिर्जापुर के नैनी नामक स्थान से गुजर रही है और ये पांच राज्यों से गुजरती है। अपने को याद होना चाहिए यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। अपने को ये पता होना चाहिए कि कितने राज्यों से गुजर रही है, ये पांच राज्यों से गुजर रही है। वो कौन कौन से हैं, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। इसका देखो ट्रिक है थोड़ी सी, यूपी में छगू उड़ा आंधी से, ठीक है, यू से यूपी, ठीक है, एम ए से एमपी, छगू से छत्तीसगढ़, ऊ से उड़ीसा, आ से आंध्र प्रदेश। तो अपने को पता होना चाहिए कि यूपी में छगू उड़ा आंधी से।
ठीक है, ये पांच राज्यों से गुजरेगी। अब देखो एक क्वेश्चन आता है कि जो कि पूछ लेते हैं कई बार, जो कि पूछ लेते हैं कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर व कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ पर काटती है। तो अपने को पता होना चाहिए जो कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है वो एक दूसरे को छत्तीसगढ़ में काटती है। ये कई बार ये यूपीएससी में क्वेश्चन आया हुआ है कि कर्क रेखा, ठीक है, कर्क रेखा व मानक समय, जो भारत का मानक समय निर्धारित करने वाली रेखा है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर, वो कहाँ पर एक दूसरे को काटती है? वो छत्तीसगढ़ में काटती है। ठीक है, उसके बाद में देखो ये पता होना चाहिए कि पांच राज्यों से गुजर रही है ये अपने, ठीक है, जो समय निर्धारण कर रही है यूपी के नैनी नामक स्थान से। उसके बाद नेक्स्ट देखो जो कर्क रेखा, मैंने अभी आपको बताया कि जो कर्क रेखा है वो आठ राज्यों से गुजर रही है। आठ राज्य कौन कौन से हैं वो देखो, पहला कौन सा है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, मिजोरम, झारखंड व पश्चिम बंगाल। ठीक है, अभी ये तो आपको ऐसे याद रखने पड़ेंगे। उसके बाद देखो एक ट्रिक है इसकी, जो कर्क रेखा है इसको बोलते हैं साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। ठीक है, इसको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी बोलते हैं। इसकी ट्रिक देखो याद करने की, पम्मी, झागू, राम और छतरी। ठीक है, देखो पै से पश्चिम बंगाल, मी से मिजोरम, ठीक है, झा से झारखंड, गु से गुजरात, रा से राजस्थान, मैं से मध्य प्रदेश, छह से छत्तीसगढ़ और त्रि से त्रिपुरा। ये आठ राज्य हो गए ना। देखो अगर क्वेश्चन मैंने अभी आपको बताया था कि जो कर्क रेखा है और जो मानक समय निर्धारित करने वाली साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है वो एक दूसरे को कहाँ पर काट रही है, तो वो एक दूसरे को कहाँ पर काट रही है? छत्तीसगढ़ में काट रही है। ठीक है, उसके बाद मैंने आप देखो आज मैंने जो आपको जितना करवाया है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये हर एग्जाम में आता है। लगभग ये यूपीएससी लेवल तक के, आरपीएससी यूपीएससी लेवल तक का मैं इसमें कवर कर रहा हूँ। तो ठीक है, इसको आज जो मैंने आपको करवाया इसकी कल रिवीजन कर लेना। इसके बाद में देखो ये टॉपिक जब पूरा होगा तो इसके बाद में मैं टेस्ट लगाएंगे अपने। ठीक है, तो मैं ऑनलाइन आके आपको इसका टेस्ट लूँगा। तो आप इस चैनल को जितना हो सकता है शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने मित्रों को बताइए कि यहाँ पर मैं आपको इंडियन ज्योग्राफी भी शुरू करवा चुका हूँ। तो आज के लिए धन्यवाद।